गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। पिछली वीडियो में हमने हमारी six class English book Pact with the Sun के अंदर लेसन the shepherd treasure के पार्ट वन की वीडियो देखी। आज इस पार्ट की सेकंड वीडियो हम जो है अभी देखते हैं, जिसमें हमारा लेसन आगे है। इसमें आगे है कि the shepherd was able to make out that his visitor was none other than the king. कि जो गडरिया है वो जान जाता है कि इस कहानी में आगे हम पढ़ेंगे, गडरिया जान जाता है कि वो जो यात्री है वो कोई और नहीं राजा ही है। The king made the wise shepherd governor of a small district. और वो राजा है जो उसे एक छोटे जो है ज़िले का जो है उसे राज्यपाल जो है नियुक्त कर देता है। Other governor became jealous of new governor. और जो दूसरे जो आ, जो राज्यपाल हैं, जो दूसरे जो है वो उस गडरिए से जो है ईर्ष्या करने लगते हैं। एंड कॉल्ड हिम डिसऑनेस्ट, और उसे जो है बेईमान साबित करने की कोशिश करते हैं। और देखिए आगे, दो स्टिल टायर्ड, टायर्ड होता है थका होना, टायर्ड क्या होता है? थका होना। हालांकि राजा अभी भी थकावट महसूस कर रहा था। The king decided, राजा ने फैसला लिया, टू डिपार्ट, अलग होना, the next morning, अगली सुबह। राजा अभी भी थकावट महसूस कर रहा था, फिर भी अगली प्रातः उसने वहां से विदाई लेने का जो है निर्णय लिया। और he said, उसने कहा, मैनी thanks, बहुत बहुत धन्यवाद, फॉर your kindness, आपकी जो है इस दया भाव के कारण, दयालुता के कारण आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आगे कहता है कि I have to, I have a long way to go, मुझे एक लंबे रास्ते पर जाना है। परमिट मी टू लिव, कृपया मुझे जो है जाने की जो है अनुमति दीजिए। इस प्रकार राजा गडरिये से कहता है। Looking straight into the eyes of his guest, अतिथि की नज़रों में सीधे देखने वाले गडरिये ने उत्तर दिया। The shepherd replied, replied होता है उत्तर देना, जवाब देना। Thank you, धन्यवाद, your majesty, for paying me the compliment of a visit. Visit होते यात्रा। कि उसने कहा कि धन्यवाद महाराज, मेरे पास आकर आपने मुझे जो है सम्मानित किया। Majesty Maharaj, compliment of a visit, compliment सम्मानित करना, ऑफ ए विजिट, इस प्रकार से आपने यात्रा करके मेरा सम्मान, मान सम्मान बढ़ाया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
The king was astonished as well as pleased. राजा प्रसन्न भी हुआ और चकित भी हुआ। प्लीज्ड प्रसन्न होना, अस्टोनिश्ड चकित होना। The king was, king मतलब राजा, अस्टोनिश्ड चकित हुआ, एज वेल एज प्लीज्ड, और वो जो है बड़ा प्रसन्न भी हुआ। He is indeed very wise, और उसने उसको पता लग गया कि वह वास्तव में एक बहुत विद्वान है। ही थॉट टू हिमसेल्फ, अपने आप सोचा उसने, I need people, मेरे को ऐसे व्यक्तियों की ज़रूरत है, like him to work for me, जो मेरे लिए इस प्रकार का जो कार्य करें, मुझे ऐसे ही व्यक्तियों की जो है आवश्यकता है। राजा ने आ, सोच लिया। And the king appoint appointed this humble shepherd, और राजा ने जो है विचार कर लिया कि मुझे इस प्रकार से ईमानदार व्यक्ति की आवश्यकता है, और राजा ने उस विनीत गडरिये को एक छोटे जो है आ, उसने सोच पता कर लिया कि विद्वान है और मुझे सुचारू रूप से काम करने के लिए उस जैसे व्यक्ति की आवश्यकता है। The governor of a small district, और उसने जो है उसको जो है एक छोटे से जो है राज्य का जो है राज्यपाल भी जो है नियुक्त कर दिया। Although he rose to power and dignity, हालांकि उसके पद की बहुत शक्तियां और शान थी, पावर शक्तियां, डिग्निटी शान थी, तो भी गडरिया the shepherd remained as humble as ever, तो भी गडरिया जो है पहले की भांति जो है विनीत रहा। उसे जो है स्मॉल डिस्ट्रिक्ट्स का गवर्नर बनाने के बाद भी उसके व्यवहार में किसी प्रकार का जो कोई जो है परिवर्तन नहीं आया। People loved and honoured him, people love loved उसे जो है चाहते थे, प्यार करते थे, एंड ऑनर्ड हिम, और उसका मान सम्मान भी जो है लोग जो है उसी प्रकार से जो है कर रहे थे। फॉर his wisdom, उसकी बुद्धिमत्ता के लिए, विजडम होती है बुद्धिमत्ता, सिंपैथी सहानुभूति, एंड गुडनेस, और उसके इस अच्छाई नेकी, उसकी बुद्धिमत्ता सहानुभूति अच्छाई नेकी का कारण लोग उसे जब भी चाहते थे, उससे प्यार करते थे, उसका मान सम्मान करते थे। He was kind, वह दयालु था, जस्ट वन एंड ऑल, वह हर सभी के प्रति जो है दयालु और न्यायपूर्ण था। His fame, fame होती है प्रसिद्धि, एज फेयर, उसकी प्रसिद्धि इतनी साफ स्पष्ट निष्पक्ष and wise governor soon spread throughout the country. Spread फैलना, थ्रू आउट हर तरफ चारों ओर, द कंट्री उस देश के। थोड़े दिनों में देश भर में उसका जो है यश फैल गया, उसकी जो है प्रसिद्धि फेम उसकी जो है चारों ओर जो है फैल गई। नाउ अब governor of other province grew terribly. अब क्या होता है कि दूसरे प्रदेशों के राज्यपाल उससे अधिक ईर्ष्या करने लगे। जेल्स ईर्ष्या करना, ऑफ हिम उससे, and began to talk to the king against him, और राजा को जो उसके प्रति जो है अगेंस्ट करने लगे, उसके विरुद्ध करने लगे। They said, वो बोले, ही इज़ वेरी डिसऑनेस्ट, कि वो तो बहुत ईमानदार नहीं है, बेईमान है। And keeps for himself part of money, और वो हमेशा जो है रखता है, पैसा रखता है, मनी पैसा रखता है, दैट ही कलेक्ट्स, जो इकट्ठा करता है, एज टैक्स, जो कर के रूप में, फ्रॉम द पीपल, जो लोगों से, जो लोगों से कर के रूप में जो पैसा इकट्ठा करता है वो अपने पास रखता है। वाई डिड ही ऑलवेज, और वो क्यों हमेशा कैरी विद हिम रखता है अपने पास, they add an iron chest, एक लोहे की पेटिका अपने पास, फिर वो ऐसा क्यों रखता है। यानी उन्होंने दूसरे राज्यपालों ने राजा के विरुद्ध उसको जो है उस, उसके विरुद्ध राजा को करने की कोशिश की। परहैप्स होता शायद, ही कैरिड वो रखता है, इन इट इसमें ट्रेजर खजाना, ट्रेजर होता खजाना, शायद वो इस लोहे की पेटिका में अपने पास जो खजाना रखता है। That he had secretly collected, जो उसने जो है सिक्रेटली गुप्त रूप से जो है उन कलेक्ट किया है। आफ्टर ऑल, आगे देखते हैं, after all they said mockingly he was an ordinary shepherd and could behave better. और इस प्रकार से जो कहते हैं कि आखिरकार वह एक मामूली गडरिया है और उसका व्यवहार श्रेष्ठ जो है नहीं हो सकता है। इसके बाद आगे हम देखते हैं कि the new governor was called to palace, और आगे इस कहानी के अंदर जो जो नया राज्यपाल है उसको पैलेस, पैलेस होता है महल के अंदर बुलाया जाता है। और ही वाज ऑर्डर्ड, और उसको आदेश दिया जाता है, explain why he always carried an iron chest, की वो हमेशा अपने साथ जो है इस लोहे की पेटिका क्यों क्यों रखता है। The chest content no gold और सिल्वर, और जो पेटिका होती है उसके अंदर कोई गोल्ड और सिल्वर जो है नहीं होता है। ये हम जो है स्टोरी के अंदर जो है आगे जो है देखते हैं।
तो देखिए इसके अंदर दिया गया है, at the first the king did not pay attention to these reports. शुरुआत में इन जो दूसरे राज्यपालों की जो रिपोर्टें थी पर राजा ने ध्यान नहीं दिया। But how long could he ignore, लेकिन वो कब तक इसको इग्नोर करता रहता। These governors, और ये राज्यपाल, एंड their endless stories, और उनको कभी न समाप्त होने वाली वो कहानियाँ, अबाउट the shepherd, जो उस गडरिए के बारे में रोज़ जो नित्य राजा सुनता था, कब तक वो इनकार कर सकता था। One thing was certain the king discovered, और एक बात तो राजा ने जो है खोज कर पता ही लगा ली, क्या the new governor की जो नया राज्यपाल है, did carries an iron chest, कि वो हमेशा जो अपने पास एक आयरन चेस्ट होती है, लोहे की पेटिका रखता है, with him in all time, हमेशा अपने साथ जो रखता है। राजा ने एक ये बात तो तय कर ही ली कि कुछ तो है। सो वन डे, इसलिए एक दिन the new governor was summoned to palace, palace होता महल, और एक दिन जो है न्यू गवर्नर ने, नए राज्यपाल ने समन्ड आदेश दिया टू the palace, उसे जो है महल में आने का जो है आदेश देता है। और he came riding on his camel, और वो एक घोड़े पर राइडिंग होता सवार, सवार करना, कैमल ऊँट पर वो सवार होकर के आता है। एंड टू एवरीवन्स डिलाइट, और हर कोई जो है प्रसन्न हो जाता है ये देख करके, उसको आते हुए देखकर। The famous iron chest, और वो जो प्रसिद्ध पेटिका है, was there fastened securely behind him, सुरक्षित रूप से, सिक्योरली होता है सुरक्षित रूप से, बिहाइंड उसके पीछे, ऑन the camel's back, ऊँट के जो है पीठ के पीछे अभी भी जो है वो बंधी हुई है सुरक्षित रूप से, पेटिका उसके साथ है। इस उसको देख करके सभी जो है प्रशंसित हो जाते हैं। Now the king was angry, और अब राजा जो है नाराज हो जाता है। ही थर्टन थंडर्ड, सॉरी थंडर्ड, और वो जो है दहाड़ता है। Why do you always carry that iron chest with you, वो कहता है कि आप हमेशा अपने साथ ये लोहे की पेटिका क्यों रखते हैं, क्या कारण है। What is it contain, और कंटेन होता है इसमें क्या है, इसके अंदर क्या भरा हुआ है, क्या रखा हुआ है, आप हमेशा इसके साथ जो है क्यों रहते हैं। जो गवर्नर स्माइल्ड, और जो गवर्नर होता है, जो गडरिया गवर्नर होता है, वो मुस्कुराता है। He asked his servant to bring the chest, और वो जो है अपने नौकर को, जो नौकर होता है उसको उस लोहे की पेटिका को लाने के लिए जो है कह देता है कि वो लोहे की पेटिका लाए। और क्या होता है कि how Eagerly the people standing around waited for the shepherd to be found out. और जो चारों ओर की जो चारों ओर जो खड़े हुए लोग हैं वो गडरिए के भांडा फोड़ने की उत्सुकता से प्रतीक्षा कर रहे थे, कर रहे होते हैं कि इसमें से अब क्या निकलने वाला है, क्या इसके अंदर से होने वाला है। But how great was their astonishment, लेकिन जो है बड़ी जो है हैरानी होती है, परंतु राजा के आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा होता है उस समय। जब वो उस पेटिका को खोलता है तो देखते हैं कि उसमें से जो है क्या होता है। King himself when the chest was opened, जब लोहे की पेटिका को खोला जाता है कि राजा की जो हैरानी का ठिकाना नहीं रहा रह जाता है, क्योंकि देर वाज नो गोल्ड, कोई गोल्ड नहीं है, और सिल्वर और जेवल्स और कोई जो है गहने जेवरात वगैरह कुछ भी नहीं है। But an old blanket, old होता है पुराना, ब्लैंकेट कंबल, कि एक पुराना केवल जो है उसमें अंदर जो है कंबल निकलता है। Was all that came out, जिसको वो बाहर निकालता है। तो हमने देखा कि उस लोहे की पेटिका के अंदर कुछ नहीं था, सिर्फ जो है फटा पुराना जो है और वो एक कंबल निकल रहा होता है, जैसा कि ये चित्र में दिखाया गया है। चित्र में दिखा करके राजा और उसकी भीड़ है, सामने चित्र के अंदर दिखाया गया है कि ये एक कंबल है। तो दूसरे राज्यपालों ने उसके विरुद्ध कर दिया था राजा को कि वो अपने लोहे की पेटिका में सोने चांदी जेवरात वगैरह रखता है, तो ऐसा कुछ नहीं है। जैसा कि गडरिये ने उन पेटिका खोला तो राजा की जो है खुशी का ठिकाना नहीं रहा और वो जो है काफ़ी हैरान भी हुआ। Holding it up proudly, proudly होता है गर्व से, ऊपर उठाते हुए गडरिये ने कहा, the shepherd said this is my dear master, यह है मेरे प्रिय, is my only treasure, केवल और मैं, केवल मेरा एकमात्र खजाना। I I always carry it with me, मैं हमेशा, ऑलवेज होता है हमेशा, कैरी रखता हूँ, इट विद मी, मैं हमेशा इसे अपने जो है साथ जो है रखता हूँ। बट परंतु why do you carry such an ordinary blanket, ordinary होता साधारण, ब्लैंकेट कंबल, विद you. राजा कहता है कि फिर तुम इस साधारण से कंबल को अपने साथ जो है क्यों रखते हो? श्योरली, कहता है निस्संदेह मैं इसको रखता हूँ अवश्य।
मैं उसको जो है रखता हूँ। You are the governor of a district, आप एक राज्य के राज्यपाल हैं। द किंग आस्क्ड, राजा ने कहा। To which the shepherd replied, इस पर जो है गडरिये ने जवाब दिया, क्वाइट डिग्निटी, अपने जो है राजा ने जो है उसको जो है गडरिये राजा, राजा ने कहा कि फिर आप जो राज्य के राज्यपाल हैं फिर हमेशा इसको जो है अपने साथ जो है क्यों लिए फिरते हो? तो उसने कहा कि शांतिपूर्ण और शान के साथ उत्तर दिया, यह कंबल मेरा सबसे पुराना जो है मित्र है। This blanket is my oldest friend, ये जो कंबल है ये मेरा सबसे जो है पुराना, ओल्डेस्ट होता है, ओल्ड ओल्डर ओल्डेस्ट, यहाँ जो है थर्ड डिग्री यूज की गई है, ओल्ड ओल्डर ओल्डेस्ट फ्रेंड, ये सबसे जो है मेरा पुराना जो है मित्र है। It will still protect me, ये मेरी प्रोटेक्ट होता है रक्षा करना, बचाना, protect me if any time, किसी भी समय जो है ये मेरी जो है आ, ये कंबल मेरा पुराना मित्र है और किसी भी समय जो है मेरी ये रक्षा करता है। Your majesty Maharaj should wish to take away my new cloaks, और <clears throat> इस प्रकार से वो कहता है कि ये जो है मेरा पुराना कंबल है, ये मेरा अच्छा मित्र है और किसी समय महाराज ने नए कपड़े को छीन लेंगे तो ये तब मेरी जो है रक्षा करेगा। माई न्यू क्लॉक्स, जब मेरे जो नए कपड़े छीन लिए जाएंगे तो ये मेरी उस समय जो है मेरी जो है ये रक्षा करेगा, ये कंबल ही जो है मेरे जो है काम आएगा। How pleased the king was, राजा को उस समय जो है अत्यधिक प्रसन्न हुआ, उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। And how embarrassed the जी embarrassed the zealous governor became to hear the wise man reply. Reply होता है जवाब देना। और उस समय राजा बड़ा प्रसन्न हुआ और ईर्ष्यालु राज्यपाल बहुत जो है, ईर्ष्यालु जो है राज्यपाल, जीलियस गवर्नर, ईर्ष्यालु, जीलियस होता है ईर्ष्या करने वाले गवर्नर राज्यपाल, इम्ब्रेस्ड, वो जो बड़े बड़े जो है परेशान हो गए, इम्ब्रेस्ड मतलब परेशान हो गए। बिकेम हियर, ये सुन करके वाइज मैन रिप्लाई, उस बुद्धि वाइज होता है, वाइज मैन होता है बुद्धिमान व्यक्ति का रिप्लाई जवाब सुन करके जो ईर्ष्यालु राज्यपाल हैं वो बड़े जो इम्प्रेस्ड हो गए, वो बड़े जो है परेशान हो गए। नाउ अब दे न्यू, वो जान गए, that the shepherd was indeed in the humblest and wisest man in the land. उनको पता लग गया कि जो समझ गए कि गडरिया वास्तव में पृथ्वी का जो है सर्वाधिक विनम्र और बुद्धिमान व्यक्ति है। हम्बलेस्ट विनम्र एंड वाइजेस्ट और बुद्धिमान मैन इन द लैंड इस धरती के ऊपर है। The king made him the governor और राजा ने उसको जो है गवर्नर बना दिया ऑफ ए मच बिगर और भी ज़्यादा बड़े districts that every that very day और उस दिन से जो है राजा ने उसे जो है और भी बड़े राज्य का जो है राज्यपाल जो है बना दिया, बिगर और भी बड़े जो है उसका जो है गवर्नर जो है बना दिया। तो इस प्रकार से बच्चों हमने ये देखा, ये स्टोरीज हमने पढ़ी the shepherd treasure की। इस वीडियो में हमने सेकंड पार्ट पढ़ा है, फर्स्ट पार्ट हमने पीछे वीडियो में पढ़ा। इस वीडियो को आप बार बार पॉज करके देखिए, समझिए, ताकि क्वेश्चन आप आंसर आपको अच्छे ढंग से पक्के जो है लर्न हो जाएं। और नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए wait and watch this video. Once again thanks.